हेलो एवरीवन, क्या आप एक आईटी कंपनी में JOB कर रहे हो और आपको आपके मैनेजर बोल रहे हैं कि वेरी वेल डन, बहुत बढ़िया, लेकिन कुछ extra करो एक बार, क्योंकि अप्रेजल का टाइम आ रहा है, कुछ extra मतलब यू शुड स्टैंड आउट, कुछ ऐसा आउट ऑफ द बॉक्स सोचो और कुछ ऐसा करो, और आपको समझ में नहीं आ रहा यार जो बोला वो कर तो रहा हूँ। ऐसा सिनेरियो हर एक कंपनी में होता है और उसी के लिए मैं आज कुछ पॉइंट्स, अगर आप इन लोगों में से हो तो ये वीडियो बिल्कुल आपके लिए है। कुछ पॉइंट्स ऐसे बताने वाला हूँ जो अगर उस समय समझ में नहीं आ रहे, ऐसा होता है क्लिक नहीं करता, अ, अगर नहीं समझ में आ रहे तो ये आपको ये पॉइंट्स बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगे और एटलीस्ट आपकी सॉर्ट ऑफ जो out of the box thinking है ना, उसको थोड़ा सा ट्रिगर करेंगे कि अच्छा इस तरह से मैं कुछ तो extra कर सकता हूँ, जो बोलते हैं ना extra माइल एफर्ट्स, तो उस पे ही ये वीडियो है। तो लेट्स गेट स्टार्टेड। तो ये जो extra माइल एफर्ट्स होते हैं ना, ये शुरू में जब आपके गोल सेटिंग हो रही होती है या आपको आपसे एक्सपेक्टेशन सेट करी जा रही होती है, तो उस समय तो एक रिक्वेस्ट टाइप की होती है कंपनी की तरफ से कि देख लेना, मतलब कुछ extra कर लेना तो आपको अच्छा है, रिकॉग्निशन मिलेगा। बट जब ये आता है आपके इंक्रीमेंट पे, आपके एक्चुअली जो अप्रेजल होता है, तो उस समय ये रिक्वेस्ट को एक्चुअली कुछ ऐसा सॉलिड पॉइंट बना दिया जाता है कि आपने तो ये किया ही नहीं। अरे शुरू में लगता है भाई तुमने तो रिक्वेस्ट करी थी, हम देख लेंगे अगर कुछ करना है, बट जो बोला था वो तो एक्चुअली करा। पर होता क्या है कि ये चीज़ दोनों साइड से अच्छी है, मतलब ये जो कंपनी है उसके साइड से भी अच्छी है ऑब्वियसली, क्योंकि उनके जो एम्प्लॉयज़ हैं, हम लोग जैसे आप लोग हो, तो वो कुछ extra कर रहे हैं। और दूसरा एम्प्लॉय साइड से भी एक्चुअली अच्छी ही है कि आप कुछ extra कर रहे हो, आपका थोड़ा सा माइंडसेट खुल रहा है, आप थोड़ा सोचने की आपकी टेंडेंसी बढ़ रही है, होती तो अच्छी है। पर ये ना जब फाइनली अप्रेजल के टाइम पे इतनी सीरियस इमेज बना लेती है तो ये थोड़ी सी डिस्करेजिंग भी हो सकती है। और उस समय ना पैनिक सिचुएशन में समझ में नहीं आता यार ऐसा क्या था जो हमने नहीं करा, जो हमें बोला गया वो हमने करा। तो एक एक करके कुछ पॉइंट्स डिस्कस करते हैं कि शायद आप वैसा भी कर सकते थे। पहला पॉइंट, मैंने कुछ पॉइंट नोट करे हुए हैं क्योंकि अलग अलग कंपनी के हिसाब से अलग अलग सिनेरियोज होते हैं, बट मैंने ओवरऑल उनकी बकेट्स अलग अलग डिफाइन करी हैं। पहली चीज़ है ऑटोमेशन। अब आप अपनी कंपनी में देख लो, कोई ज़रूरी नहीं है, देखो कोई डेटा इंजीनियरिंग साइड में काम कर रहा है, कोई डेवऑप्स साइड में काम कर रहा है, कोई क्लाउड में काम कर रहा है। तो आईटी इंडस्ट्री में अलग साइड के अलग तरह के प्रोजेक्ट्स होते हैं। ऐसा होता है कई बार लोग कुछ एक्चुअली नया नहीं डेवलप कर रहे, बट सपोर्ट साइड में भी काम कर रहे हैं। बट एक ऑटोमेशन ऐसी चीज़ है जो आप बहुत सारी चीज़ों में एक बार अगर सोचो तो बहुत सारी चीज़ों में लगा सकते हो। देखो आप क्या ऐसी चीज़ है जो आप एक सिंगल पैटर्न में ही कर रहे हो पिछले कई महीनों से, कई सालों से। जैसे फॉर एग्जांपल मैं देता हूँ कि मान लो क्लाइंट को कोई रिपोर्ट जानी है कि आज का ये प्रोग्रेस रहा, आज का ये मान लो हमारा कोड रन करा और उसमें टेस्टिंग हुई तो उस टेस्टिंग का ये आउटपुट रहा। होता है मतलब जैसे सॉफ्टवेयर डेवलप होते हैं तो कोई ज़रूरी नहीं है डायरेक्टली जब डेवलपमेंट फेज में सीधा प्रोडक्शन वाइज, देखो प्रोडक्शनाइज जब प्रोजेक्ट हो जाता है तो उस समय तो ऑटोमेटिकली ये अलर्ट वाले टूल्स ऑलरेडी इंप्लीमेंट कर दिए जाते हैं, पर जो इनिशियल फेज में है ना उसमें भी कई प्रोजेक्ट्स को महीनों सालों लग जाते हैं। तो उस समय अपना टाइम बचाने के लिए, मैन आवर्स बचाने के लिए आप ऐसा कुछ ऑटोमेशन ला सकते हो कि ये काम रिपीटेटिव है और हम इसको ऑटोमेटिकली इस तरह से कर सकते हैं। तो रिपोर्ट्स का मैंने एक एग्जांपल दिया। बाकी आप देखो अगर कोई चीज़ टेस्टिंग वाली है और डेली आपको एक ही एक ही टाइप की टेस्टिंग कर करनी पड़ रही है, तो आप पाइथन है, शेल स्क्रिप्ट है, आप उसको एक्सप्लोर करो, उस चीज़ को छोटे छोटे टास्क को आप ऑटोमेट कर सकते हो। इवन ये ये तो छोटा कोड की बात हो गई, जैसे मान लो कोई रिपोर्ट जा रही है और एक्सेल में जा रही है, इतनी रिच लाइब्रेरीज हैं पाइथन में कि आप पूरी पूरी एक्सेल, पूरा पूरा पावर पॉइंट और पूरी पूरी जो ईमेल है, ईमेल की बॉडी टेक्स्ट क्या होगी और प्रॉपर फॉर्मेटेड वे में ऑटोमेटिकली भेज सकते हो। तो इस तरह का कुछ ऑटोमेशन आप सोच सकते हो। ये रहा पहला पॉइंट। दूसरा चीज कोई सोचता भी नहीं है, डॉक्यूमेंटेशन। एक्स्ट्रा माइल ही तो जाना है ना, लोग कर रहे हैं, करे जा रहे हैं डेवलप और महीनों से चले जा रहा है आ, सब कुछ। अब क्या है कि जब फाइनल ये चीज़ क्लाइंट को डिलीवर होती है, वो कहता है कि ठीक है मैं बैठ के कोड पढ़ूँ पूरा, या फिर मुझे अगर कुछ चेंज करना है तो मैं क्या करूँगा इसमें, मतलब मुझे एक एक फंक्शन को समझना पड़ेगा, कोई इतना होशियार बंदा लाना पड़ेगा, कुछ कॉम्प्लेक्स कोड है तो उसको समझ पाए। एक डॉक्यूमेंटेशन होना चाहिए। आप सिंपल वे में कोई नई लाइब्रेरी ले लो, लेट्स से कुछ भी नहीं, स्काला, स्काला एक लैंग्वेज है, जावा या कोई भी, हर एक चीज़ का एक एक मेथड का आप अगर उसका डॉक्यूमेंटेशन सर्च करोगे सब ऑनलाइन मिलता है। क्यों? क्योंकि एक प्रोफेशनल डेवलपर टीम के द्वारा वो चीज़ आपको डिलीवर करी गई है, तो उतनी इंपॉर्टेंस उनको पता थी। ये इंपॉर्टेंस हम भी जान सकते हैं। जो भी आप प्रोडक्ट डेवलप कर रहे हो किसी के लिए, उसका प्रॉपर डॉक्यूमेंटेशन आप चाहे गिटहब में रखो या एक प्रॉपर डॉक्यूमेंटेशन किसी भी चीज़ में आप एटलासियन के कॉन्फ्लुएंस में रख सकते हो। नॉर्मली अगर टेम्परेरी है आप शेयर ड्राइव में रख सकते हो, वन ड्राइव में रख सकते हो, बट एक क्लाइंट को आप ये दिखा सकते हो कि this is extra what I have done and this will make a good impression for you. तीसरी चीज़, अगर आप डेवलपर हो मेरी तरह, तो आप कोड क्वालिटी, जो आपकी टीम कोड लिख रही है उस पर ध्यान दे सकते हो। क्या कोड क्वालिटी सही है, क्या सिंटैक्सेस सही है, उसको आप एनालाइज कर सकते हो। बहुत सारे टूल्स आते हैं, सोनार क्यूब हुआ, आपका वेरा कोड हुआ, जो static and dynamic code analysis करते हैं। स्टैटिक डायनामिक एक बार देख लेना, मतलब अगर इस इस वाले टॉपिक में इंटरेस्टेड हो तो। तो आप ये दिखा सकते हो कि कोड लिखा जा रहा है। मे बी हमेशा ज़रूरी नहीं है कि आपके क्लाइंट को भी सब कुछ आइडिया हो, जो आपने कोड लिखा वो एकदम सही है, ऐसा ज़रूरी नहीं है। तो आप एक प्रॉपर टूल्स जो मार्केट में है उनके थ्रू उस कोड को एनालाइज कर सकते हो, if everything is looking good या कुछ उसमें इंप्रूवमेंट चाहिए होगा नहीं, बहुत अच्छा इंपैक्ट होगा अगर क्लाइंट सोचेगा कि सब कुछ हमारा बढ़िया से चल रहा था बट कहीं से तो ये दिक्कतें आई और किसने करी, this will be an extra mile effort from your side. अब एक और पॉइंट आते हैं, अगर आप लीड कर रहे हो किसी टीम को, ठीक है, तो लीड करते समय जो नॉर्मल बी ए यू टास्क होता है, बी ए यू बोलते हैं बिजनेस एज यूजुअल, ठीक है, तो बिजनेस एज यूजुअल मीन मतलब जो काम एक्सपेक्टेड है वही चीज़। उसके अलावा आपको पता होता है कि टीम में यहाँ गड़बड़ है, यहाँ गड़बड़ है, जैसे कुछ पॉइंट्स मैंने ऊपर बताए, उस चीज़ को क्लाइंट के सामने ले करके आना, मतलब नॉट एज मैं ये नहीं कह रहा कि अपनी अपनी टीम की कुछ कमियां निकालो, लेकिन कुछ सजेशंस अगर हैं तो उसको एक पोलाइट वे में आप क्लाइंट के ऊपर मतलब इम्पैक्ट बना सकते हो कि ये ये चीज़ें हैं, why don't we try to fix this, why don't we fix a budget for this as well. क्या होगा अगर क्लाइंट को समझ में आया, आपकी कंपनी के पास और बजट आएगा कि हाँ ये बहुत बढ़िया पॉइंट था एंड मेरे से पैसा ले लो, लेकिन ये चीज़ बहुत सही बताई, इसको फिक्स करो, हो गया आपका extra माइल, ठीक है। तो एक और पॉइंट मैंने वैसे यहाँ पे लिखे हुए हैं, मतलब मैं कहीं ऐसे कोई ये रिटर्न चीज़ नहीं है, जो मैंने अपने एक्सपीरियंस से सीखे वही मैं बता रहा हूँ। एक और पॉइंट, जैसे क्लाउड इंफ्रास्ट्रक्चर में आजकल ट्रेंडिंग है, अगर आप उसमें काम कर रहे हो तो आप कॉस्ट एस्टिमेशन जो होता है कि क्लाइंट कौन सी सर्विसेज यूज़ कर रहा है और उसका थोड़ा सा अनुमान, बहुत कई बार एकदम सामने एविडेंट होता है कि इसकी ज़रूरत नहीं है, छोटे से काम के लिए इतनी बड़ी सर्विसेज की ज़रूरत नहीं है, ये एक चीपर सर्विस में या मैनुअली इन हाउस सेटअप में काम चल सकता है, ऐसा आप सजेशन दे सकते हो क्लाइंट। या उस चीज़ पे कुछ नहीं तो एक पीओसी कर सकते हो, पहले इतनी कॉस्ट लगती थी, अगर मेरा सोल्यूशन इंप्लीमेंट हुआ तो इतनी कॉस्ट लगेगी, बाकी क्लाइंट के ऊपर है, बट आपकी तरफ से एक बहुत ही पॉजिटिव इंपैक्ट देगा ये, ठीक है। तो ये हो गया कि मतलब आप और क्या-क्या सोच सकते हो। अब ये अब थोड़ा सा ना इम्प्रूवमेंट साइड में, मतलब स्पेसिफिकली अगर आप एक लीड कर रहे हो एक टीम को, तो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि अपनी टीम के बारे में भी आप सोचो, तो वो इन मतलब इन टर्न आपको भी हेल्प करेगा। कैसे? आप एक काम कर सकते हो, आप क्रॉस स्किलिंग करवा सकते हो। क्रॉस स्किलिंग मतलब दस बंदे हैं टीम में और ऑब्वियसली किसी की स्किल ज़्यादा है, किसी की कम है, किसी कुछ ऐसी स्किल है जो प्रोजेक्ट के लिए ज़रूरी है बट किसी के पास नहीं है, ठीक है। तो ऐसी चीज़ों को लिस्ट डाउन करके क्रॉस स्किलिंग कराइए, बहुत लंबा नहीं, दस मिनट पंद्रह मिनट का सेशन रखवाइए और टीम को आपस में कनेक्ट करा करके जो तुम्हें आता है, मतलब डिफरेंट टॉपिक्स, जैसे आज हमने टॉपिक ए लिया जो दो बंदों को आता था, दस बंदों की टीम है, आठ बंदों को नहीं आता था, ये बंदों ने इनको सिखा दिया पंद्रह मिनट में, नहीं हुआ तो सेशन बाद में कंटिन्यू कर लिया, मतलब काम डिस्टर्ब मत करिए, बट क्रॉस स्किलिंग जो होती है ना, आपस में नॉलेज शेयरिंग टीम के अंदर, it will be a good impact as a leader to you. और ऊपर से ऐसी बहुत सी चीज़ें होंगी जो मे बी आपको भी ना पता हो, तो अच्छी बात है, आप इस चीज़ को दिखा सकते हो अपनी कंपनी को that we are totally working on increasing our overall knowledge strength, ठीक है। अब एक और पॉइंट पे आते हैं, जैसे कई बार न्यू ज्वाइनीज होते हैं और न्यू ज्वाइनीज आपको पता है अगर आप खुद हो जो न्यू ज्वाइनी एज अ देख रहे हो तो इसको अपनी तरह से इंटरप्रेट करना, अगर आप लीड हो तो अपनी तरह से इंटरप्रेट करना। बट ऐसा यूजुअली देखा गया है कि जो न्यू ज्वाइनीज होते हैं उनको डेलिबरेटली नहीं, लेकिन एग्जैक्टली मतलब वन टू वन क्लाइंट अगर uh, ऐसा कभी एनकाउंटर होता है कि क्लाइंट उनसे कुछ पूछने लग जाए, उतना आइडिया नहीं होता किस तरह से बात करनी है, या फिर समटाइम्स सिंपल सिंपल चीज़ों के लिए uh, हो सकता है कि थोड़ा सा मतलब झिझकना और थोड़ा सा हेजिटेशन उस चीज़ में होता है कि भाई क्लाइंट है तो कोई बड़ी चीज़ होगी, बट ऐसा आपको पता है ऐसा नहीं होता, मतलब who the people who are senior. तो उस चीज़ में इनको, इन सारी चीज़ों को, इन सॉफ्ट स्किल्स को आप न्यू ज्वाइनीज को ग्रूम करने के लिए, बीइंग देयर बडी, आप उनको ग्रूम कर सकते हो, छोटे-छोटे सेशन ले सकते हो कि दिस इज़ हाउ, क्योंकि वो लोग नए हैं तो this is how things work, and उन लोगों को थोड़ा सा ग्रूम करके उनका कॉन्फिडेंस बूस्टअप करना। तो इसमें क्या है कि कंपनीज जो न्यू ज्वाइनीज है ना उन पे ज़्यादा फोकस इसलिए करती है, ऑब्वियसली बिलिंग कम रहती है, मतलब एकदम ओपनली बता रहा हूँ, ऑब्वियसली बिलिंग कम रहती है। न्यू ज्वाइनीज अच्छा काम करेंगे तो it's anyways good for the company, and अगर कंपनी के लिए अच्छा है तो आपके लिए अच्छा है। वो एक्स्ट्रा माइल बताओ ना भाई, करा है ना तुम्हारे लिए। तो बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये, आपको देखना है कि कंपनी की नब्ज कहाँ पे है और उसको हम कैसे हेल्प कर सकते हैं। दिस ऑल, मतलब अभी तक जो बकता आ रहा हूँ मैं, यही सब है out of the box thinking, जो जल्दी से समझ में नहीं आती, इसलिए मैंने शॉर्ट में जल्दी से मतलब लिस्ट डाउन कर दिया इसको, ठीक है। एक मतलब ऊपर, बहुत ऊपर के लेवल पे लास्ट चीज़ बताता हूँ, आप ऐसा भी कर सकते हो। अगर आपको लग रहा है कोई मेथोडोलॉजी प्रोजेक्ट की अच्छी नहीं है, बीट ऐसा हो सकता है कि आपकी कंपनी के द्वारा ही हैंडल किया जा रहा हो या फिर क्लाइंट के द्वारा हैंडल किया जा रहा हो, बट कोई मेथोडोलॉजी आपको लग रहा है अच्छी नहीं है कि मतलब फॉर एग्जांपल लेट्स से आपको लगता है कि यहाँ पे अजाइल इंप्लीमेंट होना चाहिए ताकि हमारा वर्क फ्लो सारी चीज़ें अच्छी रहें, अभी डेवलपमेंट फेज में है तो इस समय agile will be a good practice, तो इस तरह की चीज़ें भी आप इंप्लीमेंट करवा सकते हो। पीओसी कर लो, डॉक्यूमेंटेशन कर लो कि अभी जो हमारा सिनेरियो है this is what it's going wrong, और अगर हम अजाइल या कोई नई मेथोडोलॉजी इंप्लीमेंट करते हैं तो ये हमारा बेनिफिट होगा। तो इस तरह की चीज़ें, मतलब कुछ मुझे याद आई तो मैंने सोचा एक वीडियो बना देते हैं आपके लिए, बट ऐसी बहुत सारी चीज़ें अगर आपके पास कुछ ऐसे पॉइंट्स हैं जो सबके लिए हेल्पफुल हो सकते हैं हमारे GK Codelabs कम्युनिटी के लिए, तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना, और हम ट्राई करेंगे अगर ऐसा कुछ और आया तो आपको शेयर करते रहेंगे। और ऐसी बहुत सारी इंसाइट्स मैं देता रहूँगा। मतलब ये कम्युनिटी डेवलपर्स, कैरियर जो लोग चाह रहे हैं आईटी में, टेक्नोलॉजी में, सबके लिए है, तो इट्स ओपन फॉर ऑल। इसी तरह की वीडियोज़ मैं लाता रहूँगा। थैंक यू गाइज ये वीडियो देखने के लिए, बट प्लीज़ जल्दी से सब्सक्राइब जरूर कर लेना। चलो thank you guys, see you later.